नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। शिवसेना सांसद संजय राऊत ने आरोप लगाया है कि ईडी जैसी जांच एजेंसी अपने राजनीतिक मालिक की कठपुतली बन गई है। राज्यसभा के अध्यक्ष वेंकैया नायडू को पत्र लिखकर उन्होंने कहा है कि ईडी उन्हें परेशान कर रही है। तो अकोला जिले के एक गांव में दामाद ने गुस्से में अपनी एक सास को गहरे कुएं में धक्का दे दिया, जिससे उनकी मौत हो गई। वहीं हिंगोली जिले के कलमनुरी तहसील के उमराफाटा स्थित एक निजी कृषि उपज बाजार समिति में अज्ञात लुटेरों ने हथियार का डर दिखाकर जमकर लूटपाट की। घटना के बाद से व्यापारियों और किसानों में दहशत है। इसी बीच अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में एक डमी डायरेक्टर ने हैरत अंगेज खुलासा किया है। उसने कहा है कि वह तो एक फील्ड वर्कर के तौर पर काम करता है। मालिकों के कहने पर वह बैंक, कोर्ट और अलग-अलग वकीलों के ऑफिस जाता था। उधर गोवा में बीते दो विधानसभा चुनाव में ईसाई उम्मीदवार की जीत से उत्साहित भाजपा ने विरोध के बावजूद इस बार भी 12 ईसाई उम्मीदवारों को चुनाव मैदान में उतारा है। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
शिवसेना सांसद संजय राऊत ने राज्यसभा के अध्यक्ष वेंकैया नायडू को पत्र लिखकर कहा कि ईडी उन्हें परेशान कर रही है। उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र सरकार को अस्थिर करने से इनकार करने के बाद एजेंसी उनके और परिवार के पीछे पड़ गई है। उन्होंने आरोप लगाया है कि ईडी जैसी जांच एजेंसी अपने राजनीतिक मालिक की कठपुतली बन गई है। अधिकारियों ने भी खुद ये बात मानी है कि उनके बॉस ने मुझे ठिकाने लगाने को कहा है। राउत ने सनसनीखेज दावा किया है कि उनसे कहा गया था कि अगर वह मध्यावधि चुनाव के लिए सहयोग नहीं करेंगे तो उन्हें जेल में डाल दिया जाएगा। कुछ लोग मेरे पास आए थे और उद्धव सरकार को अस्थिर करने के लिए कह रहे थे। वे राज्य में मध्यावधि चुनाव कराने के लिए मुझे जरिया बनाना चाहते थे। मुझे पता था कि इस बात से इनकार करने पर मुझे बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, फिर भी मैंने मना कर दिया। मुझसे ये भी कहा गया था कि तुम्हारा हाल वही होगा जो पूर्व केंद्रीय रेल मंत्री का हुआ और वो कई साल जेल में पड़े रहे। उनका इशारा लालू प्रसाद यादव की ओर था। संजय राउत ने ये भी लिखा है कि मुझे ये भी धमकी दी गई थी कि महाराष्ट्र के दो अन्य मंत्री भी पीएमएलए एक्ट के तहत जेल भेज दिए जाएंगे। राज्य के सभी बड़े मंत्री जेल के अंदर हो गए। राउत ने कहा कि उनके परिवार के पास अलीबाग में मुश्किल से एक एकड़ जमीन है, जो कि सत्रह साल पहले खरीदी गई थी। अब ईडी का कहना है कि जमीन की कीमत से ज्यादा का कैश बरामद किया गया है और परिवार को ही मेरे खिलाफ बयान देने के लिए दबाव बनाया जा रहा है।
अकोला जिले से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है। एक दामाद ने गुस्से में अपनी सास को एक गहरे कुएं में धक्का दे दिया, जिससे उसकी मौत हो गई। पूरे घटनाक्रम के दौरान मौजूद एक बच्चे ने भी दूर भागकर अपनी जान बचाई। इस वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी दामाद घटनास्थल से फरार हो गया। ये घटना महाराष्ट्र के अकोला जिले के बालापुर पुलिस स्टेशन के अंतर्गत आने वाले वाणे गांव की है। आरोपी दामाद और उसकी पत्नी दोनों खेत में काम कर रहे थे, तभी किसी बात को लेकर दोनों में विवाद होने लगा। देखते ही देखते दोनों तैश में आ गए और हाथापाई होने लगी। मामला बिगड़ते देख पति पत्नी के बीच में चल रहे झगड़े को सुलझाने के लिए सास चंद्रकला डाकोरे ने दामाद विलास इंगले को समझाने का प्रयास किया तो मामला और भी बिगड़ गया। दामाद और सास के बीच में जमकर कहा सुनी हुई, बात गाली गलौज तक पहुंच गई। मामला इतना बिगड़ गया कि आरोपी दामाद ने गुस्से में सास को कुएं में धकेल दिया। जब तक चंद्रकला को कुएं से निकाला जाता तब तक उनकी मौत हो चुकी थी। फिलहाल पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। घटना की सूचना मौके पर मौजूद एक बच्चे ने परिजनों को दी, जिसके बाद घटना की सूचना पुलिस को दी गई थी। पुलिस आसपास के लोगों से संपूर्ण जानकारी जुटा रही है ताकि वास्तविक स्थिति तक पहुंचा जा सके। हिंगोली जिले के कलमनुरी तहसील के उमरफाटा स्थित एक निजी कृषि उपज बाजार समिति में अज्ञात लुटेरों ने हथियार का डर दिखाकर जमकर लूटपाट की। जानकारी के अनुसार हिंगोली से कलमनुरी जाने वाले राष्ट्रीय राजमार्ग क्रमांक 161 पर उमराफाटा के पास गजानन कृषि बाजार मंडी है। मंगलवार की मध्य रात तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर 25 से 30 वर्ष उम्र के अज्ञात छह आरोपी गजानन कृषि बाजार में हाथ में लोहे की सरिया, लकड़ियां, लाठी, लोहे का कत्ता, पेचकस और बड़ी कैंची जैसे हथियार लेकर घुस गए। चौकीदार की पिटाई कर दहशत फैलाने के बाद कार्यालय में मौजूद गजानन कृषि बाजार के अकाउंटेंट तथा वाशिम के देवपेट निवासी सचिन निर्मल कुमार पाटने एवं उनके सहयोगियों को डरा धमकाकर तिजोरी में रखे सत्तावन हजार रुपए नकदी तथा दस हजार का मोबाइल और सीसीटीवी का डीवीआर मिलाकर कुल सड़सठ हजार का माल चुरा कर चलते बने। प्रकरण में अकाउंटेंट सचिन निर्मल कुमार पाटने की शिकायत पर अज्ञात आरोपियों के खिलाफ कलमनुरी पुलिस थाने में मामला दर्ज किया है। मंडी से जुड़े लोगों का कहना है कि आए दिन इस तरह की स्थितियों का सामना करना पड़ रहा है। मंडी में खरीदी बिक्री करने के लिए आने वाले लोग नकदी को ही तरजीह देते हैं, इसीलिए लुटेरों की नजर बनी हुई है। पहले बीच रास्ते में लूटपाट की घटनाएं होती थी, लेकिन अब मंडी में अराजक तत्व धावा बोल रहे हैं। इससे व्यापारियों और किसानों में दहशत का माहौल है। उपरोक्त मामले के आरोपियों की तलाश में पुलिस दस्ते भेजे गए हैं। अनिल देशमुख से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में ईडी ने कई अन्य आरोपियों को भी गिरफ्तार किया और दर्जनों गवाहों के स्टेटमेंट भी लिए।
ऐसा ही स्टेटमेंट एक डमी डायरेक्टर सुरेश राय का भी सामने आया है, जिसकी मासिक सैलरी है महज पंद्रह हजार तीन सौ रुपए। उसने ईडी को बताया कि वह एक फील्ड वर्कर के तौर पर काम करता है। वह बैंक, कोर्ट और अलग-अलग वकीलों के ऑफिस जाता था, जैसा कि उसके मालिक उसे कहते थे। उसने दावा किया कि वीए रियल कॉन प्राइवेट लिमिटेड नामक कंपनी में वह महज डमी डायरेक्टर था। सुरेंद्र जैन और वीरेंद्र जैन कंपनी से जुड़ी सारी गतिविधियों में शामिल थे। सिर्फ कागज पर उसे संबंधित कंपनी का डायरेक्टर बनाया गया था। वह सुरेंद्र जैन और वीरेंद्र जैन के कहने पर कंपनी से उनके दिए कागजातों पर सिग्नेचर करता था। मनी लॉन्ड्रिंग केस में अनिल देशमुख के खिलाफ दायर चार्जशीट में ईडी ने कई लोगों को गवाह बनाया है। इनमें रवि भटकर भी है। भटकर ने ईडी को बताया कि पुलिस इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारियों के ट्रांसफर की सूची तैयार करना उनके काम में शामिल था। उनका दावा है कि अनिल परब खुद धनेश्वरी, सह्याद्री या मंत्रालय में देशमुख से मिलते थे और अधिकारियों के ट्रांसफर और पोस्टिंग के संबंध में शिवसेना की सिफारिशों की सूची के बारे में उनसे बात करते थे। गृह मंत्री अनिल देशमुख को पुलिस अफसरों के ट्रांसफर के लिए महाराष्ट्र के मंत्रियों, विधायकों, एमएलसी और पार्टी प्रतिनिधियों से कई सिफारिशें मिलती थी। उन सिफारिशों को छांटने और सूचीबद्ध करने का काम देशमुख ने मुझे सौंप रखा था। गोवा में बीते दो विधानसभा चुनाव में भाजपा ने ईसाई समुदाय के जितने भी उम्मीदवार उतारे, सभी को जीत हासिल हुई है। इससे उत्साहित होकर भाजपा ने इस बार 12 ईसाई उम्मीदवारों को चुनाव मैदान में उतारा है। गोवा के सामाजिक समीकरणों में लगभग छियासठ फीसदी हिंदू, पच्चीस फीसदी ईसाई व आठ फीसदी मुस्लिम है। भाजपा को आमतौर पर हिंदूवादी पार्टी माना जाता है और देश के विभिन्न राज्यों में ये समुदाय उसका बड़ा आधार भी है। लेकिन गोवा के समीकरण कुछ अलग है। भाजपा को यहाँ पर ईसाई समुदाय का भरपूर समर्थन हासिल हुआ है। इस बार 12 ईसाई समुदाय के लोगों को मैदान में उतारने से हालांकि पार्टी में नाराजगी बढ़ी है, उसके कई नेताओं ने इस्तीफे भी दिए हैं। पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर के बेटे उत्पल भी बागी होकर चुनाव मैदान में हैं, लेकिन भाजपा का मानना है कि उसे जीत के लिए सामाजिक समीकरण साधना जरूरी है और इस लिहाज से उसकी रणनीति सही है। राज्य में भाजपा के लगभग साढ़े तीन लाख सदस्य हैं, इनमें लगभग अठारह फीसदी ईसाई है। भाजपा को इस समुदाय का भरपूर समर्थन भी मिल रहा है। मालूम हो कि अन्य राज्यों में भाजपा को अल्पसंख्यक समुदाय, खासकर मुस्लिम वर्ग का समर्थन न के बराबर मिलता है। उत्तर भारत के अधिकांश राज्यों में मुसलमानों के बीच उसको अपनी बात पहुंचाने के लिए कड़ी मशक्कत करनी पड़ती है। पूर्वोत्तर में भी ईसाई समुदाय में उनका ज्यादा प्रभाव अभी तक नहीं दिखा है, लेकिन गोवा की राजनीति उसके लिए अलग तरह की है।
कर्नाटक में हिजाब विवाद अब पूरी तरह राजनीतिक रंग लेता जा रहा है। जय श्री राम का नारा लगा रही भीड़ के सामने अल्लाह अकबर का नारा लगाने वाली छात्रा मुस्कान को जमीयत उलेमाए हिंद ने पाँच लाख रुपए इनाम देने की घोषणा की है। तो राजस्थान के कोटा चंबल रिवर फ्रंट पर दुनिया के सबसे बड़ी घंटी का निर्माण किया जा रहा है। बताया गया है कि निर्माण के साथ ही Guinness book of world record में तीन रिकॉर्ड इसके नाम हो जाएंगे।
वहीं एक खबर में दावा किया गया है कि कोचिन देवस्वोम बोर्ड के अधीन आने वाले श्री पूर्णात्रियसा मंदिर त्रिपुणीथुरा मंदिर में भक्तों से बारह ब्राह्मणों के पैर धुलवाए गए ताकि उन्हें पापों से मुक्ति मिल सके। इसी बीच दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने फर्जी वीजा रैकेट का पर्दाफाश कर छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरोह के सदस्य विभिन्न देशों, खासकर यूरोपीय देशों के नकली वीजा देकर लोगों के साथ ठगी करते थे। उधर पंजाब में कांग्रेस का सीएम चेहरा बनाए जाने के बाद चरणजीत सिंह चन्नी अभी से ही नई सरकार बनाने के लिए उत्साहित नजर आ रहे हैं। यहां तक कि चुनाव प्रचार के दौरान ही वह उम्मीदवारों को पद तक बांटने लगे हैं। देश भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
कर्नाटक में हिजाब को लेकर संग्राम जारी है। मंगलवार को एक तरफ हाईकोर्ट में सुनवाई शुरू हुई तो वहीं सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ, जिसमें एक छात्रा जय श्री राम का नारा लगा रही भीड़ के सामने अल्लाह अकबर का नारा लगा रही थी। ऐसा करने वाली छात्रा मुस्कान की हिम्मत की हर कोई दाद दे रहा है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने इस छात्रा की तारीफ करते हुए उसे बहादुर बताया, तो वहीं जमीयत उलेमा हिंद ने छात्रा को पाँच लाख रुपए इनाम देने की घोषणा की है। जमीयत उलेमा हिंद के अध्यक्ष हजरत मौलाना महमूद असद मदनी ने छात्रा मुस्कान खान को बधाई देते हुए पाँच लाख रुपए का नगद इनाम देने का ऐलान किया है। जमीयत उलेमा हिंद की ओर से जारी बयान के मुताबिक मौलाना मदनी ने कहा है कि अपने संवैधानिक और धार्मिक अधिकारों के लिए विरोध की तेज और गर्म हवा के सामने डटकर मुस्कान ने पूरे हौसले से मुकाबला किया। महात्मा गांधी कॉलेज उडुपी की बहादुर छात्रा बीबी मुस्कान खान, पुत्री मोहम्मद हुसैन खान के उज्जवल भविष्य के लिए शुभकामनाएं। असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्वीट में उन्होंने लिखा कि मैं लड़की के माँ बाप को सलाम पेश करता हूँ। इस लड़की ने मिसाल पेश की है। उस लड़की ने कई कमज़ोरों को पैगाम दिया है। जो काम उस लड़की ने किया वह बहुत हिम्मत का काम था। लड़की ने मिसाल साबित की है। राजस्थान के कोटा चंबल रिवर फ्रंट पर दुनिया की सबसे बड़ी घंटी का निर्माण किया जा रहा है। निर्माण के साथ ही Guinness book of world record में तीन रिकॉर्ड इसके नाम हो जाएंगे। चंबल रिवर फ्रंट पर इस घंटी की वास्तविक आकृति के फ्लेक्स का प्रदर्शन साइट पर किया गया। घंटी का निर्माण स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने वाले इंजीनियर देवेंद्र कुमार आर्य कर रहे हैं। इसकी कलाकृति का निर्माण कोटा का घटोत्कच चौराहा बनाने वाले राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित कलाकार हरिराम कुंभावत कर रहे हैं। इंजीनियर देवेंद्र कुमार आर्य ने बताया कि घंटी का स्किन वजन सत्तावन हजार किलो घोषित किया गया था, परंतु तब तक इसमें लगने वाली ज्वेलरी के वजन की गणना नहीं की गई थी। अब इसके वजन की भी गणना कर ली गई है। आर्किटेक्ट अनूप भरतरिया ने बताया कि विश्व की सबसे बड़ी इस घंटी की ज्वेलरी दिखने में तो ज्वेलरी है, लेकिन वास्तव में वह इस घंटे की मजबूती के लिए दी गई है, क्योंकि बिना मजबूती के इसके टूटना निश्चित था। इसलिए इसकी स्ट्रेंथ को ज्वेलरी का डिजाइन देकर इसका लुक चेंज किया गया है, जो काफ़ी आकर्षक है। आर्किटेक्ट अनूप भरतरिया ने बताया कि ज्वेलरी नहीं होने की वजह से मास्को की घंटी टूटी थी, इसलिए यह ध्यान में रखते हुए कि किस जगह घंटे से इसका पेंडुलम टकराएगा, उस हिस्से को खास स्ट्रेंथ दी गई है और उसको ज्वेलरी का रूप दिया गया है।
इस घंटे की ज्वेलरी का वजन तकरीबन पच्चीस हजार किलो है। वह भी घंटे के साथ ही कास्ट होगा। इस प्रकार इस घंटे का कुल वजन अब बयासी हजार किलो होगा। केरल में एक नया विवाद छिड़ गया है। केरल हाईकोर्ट ने एक खबर पर स्वतः संज्ञान को लेकर मामला दायर किया है। खबर में दावा किया गया है कि कोचिन देवस्वम बोर्ड के अधीन आने वाली श्री पूर्णत्रियसा मंदिर त्रिपुनिथुरा मंदिर में भक्तों से बारह ब्राह्मणों के पैर धुलवाए गए ताकि उन्हें पापों से मुक्ति मिल सके। याद रहे, केरल के मंदिरों में जातिवाद को खत्म करने की दिशा में इस बोर्ड ने ही सराहनीय कदम उठाया था। यहाँ मैथिलीकम के रहने वाले कुजुपुली उमेश कृष्णन कोचिन देवस्वाम बोर्ड के अंतर्गत आने वाले मंदिरों में पहले दलित पुजारी बनाए गए हैं। इससे पहले त्रावणकोर देवस्वाम बोर्ड द्वारा इस तरह का कदम उठाया गया था। ताज़ा खबर में दावा किया गया है, पंथरांडू नमस्कारम के नाम पर श्रद्धालुओं से ऐसा कराया गया। मामले की आरंभिक सुनवाई के दौरान कोचिन देवस्वम बोर्ड के वकील ने खबर को गलत बताया है। वकील का कहना है कि भक्तों से पुजारियों के पैर धुलवाने का आरोप झूठा है। मंदिर के तंत्री ने दरअसल पंथरांडू नमस्कारम के तहत पुजारियों के पैर धोए। इसके साथ ही वकील ने मामले में हलफनामे के साथ व्यापक जवाब देने के लिए कोर्ट से दो सप्ताह का वक्त मांगा। कोर्ट ने वक्त प्रदान कर दिया। केस की आगे सुनवाई 25 फरवरी को होगी। श्रद्धालुओं की नज़र इस सुनवाई पर लगी है। निर्णय मील का पत्थर साबित हो सकता है।
दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने फर्जी वीजा रैकेट का पर्दाफाश कर छह आरोपियों को गिरफ्तार किया है। गिरोह के सदस्य विभिन्न देशों, खासकर यूरोपीय देशों के नकली वीजा देकर लोगों के साथ ठगी करते थे। बताया जा रहा है कि ये नेपाल व बांग्लादेश का भी फर्जी वीजा बनाते थे। पुलिस ने इनके पास से 225 पासपोर्ट, भारी मात्रा में नकली वीजा स्टिकर और वीजा तैयार करने के लिए इस्तेमाल होने वाला इलेक्ट्रॉनिक सामान बरामद किया है। आरोपियों ने नकली वीजा बनाने की छोटी यूनिट लगा रखी थी। पुलिस कई महीनों से राष्ट्र विरोधी गतिविधियों में लिप्त रहने वाले प्रतिबंधित आतंकी संगठनों एफएफजे व केसीएफ के स्लीपर सेल की तलाश कर रही थी। ऐसे लोगों की जानकारी जुटाई जा रही थी कि जो स्लीपर सेल को विदेश भेजने में लगे हुए थे। इस दौरान पता लगा कि दिल्ली के शकरपुर एरिया में फर्जी वीजा तैयार कर लोगों के साथ ठगी की जा रही है। घेराबंदी कर पुलिस ने संजीव कुमार और राजवीर सिंह उर्फ रवि को गिरफ्तार कर लिया। इनसे नकली पासपोर्ट व वीजा स्टिकर बरामद किए गए। इनसे पूछताछ के बाद 6 फरवरी को दिल्ली निवासी अनिल पॉल को लक्ष्मीनगर से व इसके बाद उसके पांडवनगर स्थित कार्यालय से दुष्यंत उर्फ विक्की को गिरफ्तार कर लिया गया। अनिल पॉल व दुष्यंत सिंह फर्जी वीजा प्रिंटिंग ऑफिस चला रहे थे। पुलिस को इस मामले में और भी लोगों पर शक है जो जांच के दायरे में है। पंजाब में कांग्रेस का सीएम चेहरा बनाए जाने के बाद चरणजीत सिंह चन्नी अभी से ही नई सरकार बनाने के लिए उत्साहित नजर आ रहे हैं। यहां तक कि चुनाव प्रचार के दौरान ही वह उम्मीदवारों को पद तक बांटने लगे हैं।
सीएम चन्नी ने डेरा बाबा नानक और खडूर साहिब में प्रचार किया। चन्नी ने डेरा बाबा नानक में सुखजिंदर रंधावा को दोबारा डिप्टी सीएम बनाने की बात कही। इसके अलावा वह खडूर साहिब पहुंचे तो वहां से उम्मीदवार रमनजीत सिक्की को मंत्री बनाने की बात कह दी। डेरा बाबा नानक में चन्नी ने सुखजिंदर रंधावा के जमकर कसीदे पढ़े। चन्नी ने कहा कि अगर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के उम्मीदवार को वोट दिया तो सिर्फ एमएलए चुनोगे और अगर सुखजिंदर रंधावा को जिताया तो डिप्टी सीएम चुनोगे। चन्नी ने अकाली दिग्गज बिक्रम मजीठिया पर ड्रग्स केस दर्ज करने के मामले में भी रंधावा की जमकर तारीफ की। याद रहे कि कांग्रेस में सीएम चेहरे को लेकर बड़ी जंग चली, जिसमें नवजोत सिंह सिद्धू और चरणजीत सिंह चन्नी मुख्य चेहरे थे। कांग्रेस हाईकमान की बदौलत चन्नी ने सिद्धू को पटखनी दे दी है। अब चन्नी पूरे जोश से प्रचार में लगे हैं। पूरे राज्यों में प्रचार की कमान संभाल रहे हैं। अपने क्षेत्र में प्रचार के दौरान उन्हें अक्सर कहते सुना जा रहा है कि मुझे कांग्रेस ने सीएम चेहरा बना दिया है, आपको अब मुख्यमंत्री को वोट डालनी है, आपको मुख्यमंत्री चुनना है।
यूक्रेन को लेकर दुनिया अब खतरनाक मोड़ पर है। तनाव के बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने चेतावनी दी है कि अगर कीव नाटो में शामिल हुआ तो परमाणु युद्ध होगा। तो कर्नाटक में जारी हिजाब विवाद को लेकर इमरान खान सरकार के सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने पीएम मोदी और भारत को लेकर जहरीले बयान दिए हैं। वहीं भारतीय उच्चायोग ने कहा है कि वर्तमान हालात को देखते हुए कनाडा में रहने वाले या यहां आने की योजना बनाने वाले भारतीयों को अत्यधिक सतर्क और चौकस रहने की आवश्यकता है। उधर तालिबान ने कहा है कि अफगानिस्तान में सिर्फ हिजाब पहनने वाली महिलाओं को ही शिक्षा और रोजगार का अधिकार मिलेगा। तालिबान ने अमेरिका को भी साफ कहा है कि वह उनके देश की संस्कृति को बदलने की कोशिश न करे। इसी बीच आज नया सूर्य विस्फोट पृथ्वी से टकराने की तैयारी में है। इससे बुधवार व गुरुवार को भूचुंबकीय तूफान आने की आशंका है। दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन को लेकर जारी तनाव के बीच रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने चेतावनी दी है कि अगर कीव नाटो में शामिल हुआ तो परमाणु युद्ध होगा। रूस ने पोलैंड की सीमा के पास परमाणु हथियार लेकर जाने में सक्षम मिग 31 के विमानों को तैनात किया है। रूस ने इस बात का भी खंडन किया है कि पुतिन और फ्रांसीसी राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो के बीच बातचीत के दौरान यूक्रेन पर डील हो गई है। रूस का यह बयान ऐसे समय पर आया है जब फ्रांस ने दावा किया है कि यूक्रेन पर रूसी राष्ट्रपति से बातचीत में यूक्रेन पर रियायत मिल गई है। पुतिन ने इस बातचीत के दौरान यह भी कहा कि पश्चिमी देशों ने हमारी चिंताओं पर कोई ध्यान नहीं दिया है। दूसरी तरफ मैक्रो ने कहा कि पुतिन ने उन्हें बताया है कि वह यूक्रेन में तनाव को नहीं भड़काएंगे और बेलारूस में न तो रूस का स्थायी ठिकाना होगा और न ही रूसी सेना की तैनाती स्थायी होगी। रूस ने अपने हजारों की तादाद में सैनिक बेलारूस भेज रखे हैं। पुतिन ने फ्रांसीसी राष्ट्रपति से कहा कि वह एक बार और इस बात पर जोर देना चाहते हैं कि यदि यूक्रेन नाटो में शामिल होता है तो यूरोपीय देशी स्वतः ही रूस के साथ जंग में खिंच जाएंगे। निश्चित तौर पर नाटो और रूस के बीच सैन्य ताकत अतुलनीय है, हम इसे समझते हैं, लेकिन हम यह भी समझते हैं कि रूस एक प्रमुख परमाणु ताकत है और कुछ आधुनिक हथियार तो कईयों को पीछे छोड़ सकते हैं। इसमें कोई विजेता नहीं होगा और आप अपनी मर्जी के बिना ही इस विवाद में शामिल हो जाएंगे।
भारत के कर्नाटक राज्य में स्कूलों में मुस्लिम लड़कियों के हिजाब पहनने को लेकर चल रहे विवाद में अब पाकिस्तान सरकार भी कूद पड़ी है। इमरान खान सरकार के सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने पीएम मोदी और भारत को लेकर जहरीले बयान दिए हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि मोदी के भारत में जो कुछ चल रहा है वह डरावना है। भारतीय समाज एक अस्थिर नेतृत्व के अंतर्गत बहुत तेजी से पतन की ओर जा रहा है। पाकिस्तानी मंत्री फवाद चौधरी ने ट्वीट करके कहा कि हिजाब पहनना अन्य ड्रेस की तरह से एक निजी पसंद का मामला है। नागरिकों को मुक्त होकर अपने फैसले लेने का अधिकार दिया जाना चाहिए। फवाद चौधरी का यह बयान ऐसे समय पर आया है जब पाकिस्तान में जन्मी नोबेल शांति पुरस्कार विजेता मलाला यूसुफजई ने भी कहा है कि लड़कियों का हिजाब पहनकर स्कूलों में घुसने से रोकना भयावह है। मलाला ने एक ट्वीट करके कहा कि भारतीय नेताओं को मुस्लिम महिलाओं को हाशिए पर जाने से रोकना चाहिए। हिजाब को लेकर मचा यह पूरा बवाल कर्नाटक का है, जहां कुछ लड़कियों ने आरोप लगाया कि हिजाब पहनने के चलते उन्हें कैंपस और क्लास में प्रवेश नहीं करने दिया गया। हिजाब को लेकर प्रदर्शन पिछले महीने कर्नाटक के उडुपी में सरकारी प्री यूनिवर्सिटी महिला कॉलेज से शुरू हुआ था। कॉलेज की छह छात्राओं ने आरोप लगाया कि हिजाब पहनने के चलते उन्हें क्लास में एंट्री देने से मना कर दिया गया। कनाडा की राजधानी ओटावा में कोविड 19 वैक्सीन अनिवार्य करने के बाद से ट्रूडो सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन लगातार जारी है। ऐसे में भारत समेत विभिन्न देशों के उच्चायोग ने अपने नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी की है। भारतीय उच्चायोग ने कहा है कि वर्तमान हालात को देखते हुए कनाडा में रहने वाले यहाँ आने की योजना बनाने वाले भारतीयों को अत्यधिक सतर्क और चौकस रहने की आवश्यकता है। उन्हें प्रदर्शन वाले क्षेत्रों में जाने से बचना चाहिए। बता दें कि कनाडा में ट्रक ड्राइवर्स का विरोध प्रदर्शन नियंत्रण से बाहर होता जा रहा है। हालात ये हो गए हैं कि कनाडा की राजधानी ओटावा में आपातकाल घोषित कर दिया गया है। ट्रक ड्राइवर उनतीस जनवरी को पहली बार ओटावा शहर पहुंचे थे। प्रदर्शनकारियों ने सड़कों पर अपने ट्रक खड़े कर दिए हैं, टेंट भी लगा दिए गए हैं। खराब होते हालातों को देखते हुए ओटावा के मेयर ने केंद्र सरकार व न्यायालय से मदद की मांग की है। उधर प्रदर्शनकारी विरोध में लगातार हॉर्न बजा रहे हैं, जिसकी शिकायत स्थानीय लोगों द्वारा की गई है। ट्रक ड्राइवर्स का यह विरोध प्रदर्शन कोरोना वैक्सीन की अनिवार्यता के विरोध में शुरू हुआ था। मांग है कि इस अनिवार्यता को खत्म किया जाए और लॉकडाउन भी न लगाया जाए। तालिबान का कहना है कि अफगानिस्तान में महिलाओं को पर्दे में रहना होगा। तालिबान के प्रवक्ता ने कहा है कि देश में सिर्फ हिजाब पहनने वाली महिलाओं को ही शिक्षा और रोजगार का अधिकार मिलेगा। तालिबान ने अमेरिका को भी साफ कहा है कि वह उनके देश की संस्कृति को बदलने की कोशिश न करे। अगर अमेरिका ऐसा करता है तो इसे उनकी संस्कृति में हस्तक्षेप माना जाएगा। तालिबान के प्रवक्ता सुहेल शाहीन का कहना है कि हिजाब के बिना महिलाओं की शिक्षा का विचार पश्चिमी है। यह अफगानिस्तान की संस्कृति के अनुकूल नहीं है। तालिबान कतई इसके पक्ष में नहीं है। तालिबानी प्रवक्ता ने कहा कि अगर अफगानिस्तान में महिलाएं हिजाब में रहेंगी तो महिलाओं के अधिकार को लेकर कोई मुद्दा नहीं होगा। इस बीच सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रहा है, जिसमें हिजाब न पहनी लड़कियों को यूनिवर्सिटी के गेट पर रोक दिया जा रहा है और वापस लौटाया जा रहा है। ये वीडियो काबुल के राणा यूनिवर्सिटी का है। वीडियो में देखा जा सकता है कि जिन लड़कियों ने बुर्का या हिजाब नहीं पहना, उन्हें गेट पर ही रोक दिया जा रहा है। बता दें कि अफगानिस्तान में 15 अगस्त 2021 को तालिबान का शासन आने के बाद से संगठन ने 1990 के दशक के नियमों को नहीं अपनाया है। लड़कियों की पढ़ाई पर पाबंदी तो नहीं लगाई गई है, लेकिन पर्दे बुरके के नियमों को सख्त कर दिया गया है। बुधवार और गुरुवार को धरती को एक और नए खतरे का सामना करना पड़ेगा। आज नया सूर्य विस्फोट पृथ्वी से टकराने की तैयारी में है। इससे बुधवार व गुरुवार को भूचुंबकीय तूफान आने की आशंका है। इससे एक सप्ताह पहले भी ऐसा ही तूफान आया था, जिसका कोई बड़ा असर सामने नहीं आया है। Indian Institute of Science Education and Research के Centre of Excellence in Space Sciences ने सोलर इरप्शंस व भूचुंबकीय तूफान के बारे में ट्वीट कर जानकारी दी है। पृथ्वी को 9 फरवरी को भारतीय समयानुसार सुबह ग्यारह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर 10 फरवरी की दोपहर तीन बजकर तेईस मिनट पर मध्यम स्तर के भूचुंबकीय तूफान का सामना करना पड़ सकता है। इसकी क्षमता चार सौ इक्यावन से 615 किलोमीटर प्रति सेकंड हो सकती है। इसका असर बहुत खतरनाक होने की संभावना नहीं है। सौर तूफान के कारण भूचुंबकीय गतिविधि बढ़ सकती है। भूचुंबकीय तूफान के कारण संचार तंत्र, प्रसारण, रेडियो नेटवर्क, नेविगेशन आदि में दिक्कत आ सकती है। धरती पर सौर तूफान का सबसे भयावह रूप मार्च उन्नीस सौ नवासी में देखने को मिला था। तब सौर तूफान की वजह से कनाडा के Hydro Quebec electricity transmission system नौ घंटे के लिए ब्लैकआउट हो गया था। भूचुंबकीय तूफान के कारण पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में बड़ा बदलाव आता है। जब सूरज से आने वाले आवेशिक कण धरती के चुंबकीय क्षेत्र से टकराते हैं, तब भूचुंबकीय तूफान आता है। इसके कारण धरती के चुंबकीय क्षेत्र में कुछ देर के लिए बाधा उत्पन्न होती है।
तो आज की इस खास पेशकश पे बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।